ओम शांति। मास जुलाई आते ही हम सबको अपनी अति प्रिय आदरणीय दीदी मनमोहिनी जी की यादें आने लगती हैं। और याद आए क्यों नहीं, क्योंकि दीदी ने अपने जीवन से, अपने कृतित्व से, अपने व्यक्तित्व से, अपने स्नेहिल छाया से और अपनी प्रेम भरी परवरिश जो हम सबको प्रदान की है, उससे दीदी कभी भी हम सबको भुला नहीं सकती, हमेशा याद आती रहेंगी। मैं भी दीदी के साथ छः वर्ष तक रहने का सौभाग्य मैंने भी प्राप्त किया है और मुझे पूरा याद है कि हम जब यज्ञ में आए 78 में, तो हमें दीदी के अलावा और बहुत कम भाई बहनों की जानकारी थी, क्योंकि दीदी यूपी जोन की इंचार्ज रहा करती थी, तो हमारा सीधा सा कनेक्शन दीदी के साथ था। मैं जो अंतरंग प्रसंग है, एक घटना सुनाता हूँ कि एक बार जब शुरू शुरू में ही आया मैं, तो बाबा की कुटिया के पास, बाबा के कमरे के पास जो आम का पेड़ है, वहाँ पर दीदी से मेरी मुलाकात हो गई। तो मैंने कहा, दीदी मुझे आपको गीत सुनाना है। कहते, गीत सुनाना है तो कब सुनाओगे? मैंने कहा, दीदी जब आप कहें। आ, और कहाँ सुनाओगे? हमने कहा, दीदी जहाँ आप कहें। तो दीदी अपने कमरे में लेकर गई और दरवाज़ा बंद, और हम और दीदी बैठे। मुझे और याद नहीं है, इतना बहुत पहले की बात हो गई, कोई और साथ में था या नहीं। फिर दीदी को मैंने एक दो गीत सुनाया, दीदी को अच्छा लगा। तो ये बात मुझे कभी भुलाए नहीं भूलती है। दीदी जी को मैंने देखा, उनके गुणों को साकार देखा। जो सबसे महत्वपूर्ण बात रही है कि जो मुझे हमेशा सहयोग करता है, मदद करता है और जिसको मैं महत्वपूर्ण ज़्यादा समझता भी हूँ, वो है अमृत वेला। ये बहुत अच्छी बात है कि बाबा की मदद है, ईश्वरीय देन है कि जब से मैं मधुबन में आया तब से कभी अमृत वेले को आ, अपने ध्यान में कभी मैंने मिस नहीं किया। और इसके कारण बाबा का, दादियों का बहुत स्नेह मिला मुझे, बड़ी अच्छी परवरिश मिली। मुझे विदेशी भाई बहनें हंसी में अमृत बेला ब्रदर बोलते हैं, अमृत बेला ब्रदर, क्योंकि मैं हूँ मधुबन में या नहीं हूँ इसका पता जो है अमृत बेले लग जाता है कि अगर मैं अमृत बेला दिखाई पड़ता हूँ तो इसका मतलब मैं मधुबन में हूँ और हूँ तो ज़रूर रहूँगा सामने। ये मैंने सीखा दीदी मनमोहिनी से। मैंने देखा एक दिन रात को ग्यारह बजे, साढ़े ग्यारह बज गए होंगे, मैं जा रहा था विश्राम के लिए और दीदी जो है उस समय पर आई सिरोही से और कोई सेवा पर गई होंगी दीदी जी। और जब देखा कि मैंने कि इतनी रात को दीदी आई हैं तो मैं भी विश्राम के लिए गया, दीदी भी विश्राम पर गई। लेकिन सवेरे जब मैं योग में बैठता हूँ तो देखता हूँ दीदी सामने बैठी है पहले से। तो मैंने सोचा रात को साढ़े ग्यारह बजे तक आई, कब सोई होंगी, लेकिन सवेरे सवेरे मैं देख रहा हूँ एक तरफ विश्वरत्न दादा बैठे हैं, एक तरफ दीदी बैठी है। तो दीदी और दादा इन दोनों को योग की जो रुचि है, जो इंटरेस्ट है और जो इतनी लगन के साथ कर रही हैं, इतनी उम्र में भी करती आ रही हैं, इसने मुझे बहुत ही प्रेरित किया। और उसका रिजल्ट रहा कि तब से ही मैंने संकल्प कर लिया कि मुझे मधुबन निवासी बनने के बाद कभी भी अमृत बेला मिस नहीं करना है। और वो आज तक भी बाबा की मदद से, सबकी दुआओं से अब तक भी चल रहा है। मुझे योग के बहुत अच्छे अच्छे अनुभव होते हैं स्वराज्य अधिकारी बनने का, ऐसी चीज़ें। दीदी में जो दूसरी विशेषता मैंने देखी कि ये स्वयं देखा मैंने दीदी को कि दीदी डायरी और पेन लेकर के राइट टाइम पर क्लास में बैठना, रेगुलर होना, पंक्चुअल होना और एक्यूरेट होना, ये दीदी में बहुत बड़ी विशेषता है। सारा यज्ञ जानता है कि दीदी एक बहुत अच्छी गॉडली स्टूडेंट लाइफ वाली थी। उन्होंने सब करके बताया कि अगर पढ़ाई पढ़ी जाए तो कैसे पढ़ी जाए। इसलिए दीदी को मुरली की गोपी मस्तानी भी कहते हैं कि जिस तरह से बाबा की मुरली को दत्त चित्त होके सुनना, पॉइंट्स नोट करना, उसमें से क्वेश्चन आंसर निकालना और फिर औरों से चलते चलते पूछ लेना, पार्टीज आ रही हैं उनसे बात करना, उसी के ऊपर होमवर्क करना, तो ये दीदी की बहुत बड़ी विशेषता थी। दीदी और दादी को हमने बाबा के आगे नीचे ज़मीन पर बैठ के, फर्श पे बैठ के सामने मुरली सुनते हुए, अव्यक्त महावाक्य सुनते हुए स्वयं देखा। ये मेरा सौभाग्य रहा। एक और बात जो देखने में आई कि दीदी और दादी में दोनों में इतना तालमेल अच्छा था, इतनी दोनों की सूझबूझ अच्छी थी, दोनों का बहुत अच्छा एडमिनिस्ट्रेशन बड़ा अच्छा था और दोनों की जो समझ है वो बड़ी गजब की थी। एक कोई बात थी, मुझे अभी याद नहीं आ रहा है कौन सा बात का प्रसंग रहा, कि हम सब जब दीदी के पास गए तो दीदी ने कहा कि ऐसा करो, आप अपनी बात को दादी को भी बताइए। तो हम दादी के पास गए तो दादी ने कहा ठीक है, मुझे सुना दिया, अब फिर दीदी को सुना दो, जो बात हुई है इसको दीदी को सुना दो। तो मैं देख रहा था कि वो बहुत प्रारंभिक बातें थीं, कुछ ऐसी चीज़ें थी कि दीदी को भी सहमति नहीं देनी होती थी और दादी को भी नहीं देनी होती थी, लेकिन ना कहना कैसे है, ना नहीं कहना है, इसलिए दीदी दादी के पास और दादी दीदी के पास भेज देती थी। इस तरह से दोनों के पास आने जाने में व्यक्ति समझ जाएगा कि अब मुझे क्या करना है। तो जहाँ पर कुछ ऐसी चीज़ें हैं कि ना कहने की बात है, वहाँ पर किसी का दिल भी न दुखाया जाए और वो व्यक्ति समझ ले कि अब इसको छोड़ देना चाहिए, आप ऊपर ही छोड़ देना चाहिए, जो होगा देखा जाएगा, जो होगा अच्छा होगा। तो ये दोनों की बड़ी अच्छी है कि ऐसा नहीं कोई कि तुमने दीदी को जो है वो पूछ लिया और मुझे बताने क्यों आ रहे हो, ऐसा नहीं, बल्कि बहुत अच्छी दोनों की सूझबूझ थी। चौथी जो विशेषता हमारी आदरणीय दीदी में देखा तो दीदी का जो इंटरनल व्यवस्था थी यज्ञ की, एक एक को ज्ञान योग में कितनी रुचि है, उनकी धारणा कितनी है, मर्यादा युक्त व्यवहार कितना है, उनके पुरुषार्थ की रूपरेखा क्या है, इस पर दीदी का बहुत ध्यान जाता था। विशेष करके दीदी को और दादी को सफाई पसंद थी, तो सफाई स्वच्छता बहुत अच्छी लगती थी। तो मधुबन के गोपों का, भाइयों का, वो कभी-कभी दीदी और दादी बिना बताए अपने ग्रुप को ही लेकर के ऐसे पहुंच जाती थी और देखती थी कैसे लोग रहते हैं, इनकी अलमारी कैसे है, इनके बिस्तर कैसे है, इनका कैसे है। तो इसी बहाने कभी-कभी जाते थे और कोई उसमें से बीच में आ, बता देता था कि दीदी आ रही है, दादी आ रही है, तो फटाफट भाई तो आप जानते हैं कैसे रहते हैं। लेकिन व्यवस्था में देखा गया कि दीदी और दादी के रहते हुए हम सब अपना बिस्तर वगैरह बहुत अच्छा रखते थे। अक्सर करके दीदी और दादी हमारे विश्व रतन दादा का उदाहरण देती थी कि देखो विश्व रतन दादा की अलमारी कैसे है, सीखो कैसे कैसे रखते थे, कैसे अलमारी को बड़े सजा करके कपड़ों को कैसे रखा जाए, बिस्तर को कैसे रखा जाए, अपने जो है और सब कागज़ हैं और सब चीज़ें हैं उनको कैसे तरतीबवार सिलसिलेवार कैसे सजा करके साफ स्वच्छ करके रखा जाए। क्योंकि सामान ज़्यादा होना वो कोई ज़्यादा महत्वपूर्ण नहीं होता है, लेकिन सामान का तितर बितर होना, इधर उधर पड़े होना और गंदगी हो जाना, ये ना तो दीदी को पसंद था और ना तो दादी को पसंद था। और सब जानते हैं कि दीदी और दादी का इस तरह से एकाएक जो है वो पहुंच जाना और सबका, सबको देखना और सीख देना, सिखाना, ये दीदी दादी की आंतरिक जो व्यवस्था थी यज्ञ में वो बहुत ही महत्वपूर्ण थी। ऐसे ही दीदी को मैंने देखा कि दीदी बड़ी सहनशील थी। मैं किचन में भोजन बनाता था और जब दीदी क्रॉस होके आती थी तो मैं दरवाजे पर खड़ा हो जाता था और दीदी को निहारता था बहुत प्रेम से, क्योंकि दीदी आ, हमारी इंस्टीट्यूशन की हेड थी। तो दीदी को देखते हुए मुझे बड़ा, और दीदी के साथ लच्छू दादी होती थी तो दीदी को लेकर के जा रहे हैं। दीदी के पाँव में थोड़ा सा जो तकलीफ़ थी उसके कारण दीदी का थोड़ा सा इस तरह झुक झुक के चलती थी दीदी। वो देख के ऐसा लगता है कि दीदी के चेहरे पर कभी भी दर्द का कोई भी भाव नहीं आया। तो दीदी इतनी सहनशील थी कि दर्द कितना भी हो लेकिन कभी भी मुख से वो नहीं कहा, लेकिन फिर भी चल कर के भी आती थी और सब डिपार्टमेंट में जाती थी। दीदी और दादी ये बराबर इनका क्रम चलता था। दीदी के बाद तो दादी ने आ, कितने वर्षों तक स्वयं दीदी को, दादी को भोजन के बाद निकल के आना और देखना, थोड़ा सा भोजन वोजन की तरफ देखना कि कैसे सब ठीक ठाक है, भोजन जो बन रहा है। बड़ी दादी जी अपने डाइनिंग रूम में वहाँ का सैंपल मंगाती थी, देखती थी कि कैसा भोजन बना है, क्या अच्छा है, क्या कैसा है, और कुछ उसमें सुझाव देना होता था। तो दीदी को, दादी को भी मैंने देखा कि दादी बड़ी रुचि थी इसमें और दीदी की भी इसमें बहुत रुचि थी। यूँ तो कहने को बहुत ढेर सारी विशेषताएं थी। दीदी और दादी को आंगन में मधुबन के हमने हंसते और बहलते देखा। आज जब वो चित्र को देखते हैं तो यही मन में ख्याल में आता है कि हर बात भूल जाए पर, हर बात भूल जाए पर ये बात नहीं भूलेगी, दीदी दादी की जोड़ी की तो याद नहीं भूलेगी, दीदी दादी की जोड़ी की तो याद नहीं भूलेगी। दीदी मनमोहिनी जी, उन्होंने सबके मन को मोह लिया। मुझे बहुत प्यार मिला, करीब रहा, बस केवल एक संकोच रहा और आज तक भी मन को एक बात कचोटती रही, वो ये रहा कि मैं दीदी को बड़ी गरिमा युक्त, बड़े भावपूर्ण दृष्टि से मैं देखता था कि दीदी कितनी महान है। लेकिन क्यों नहीं ये समझा मैंने कि दीदी अब हमारे पास, हमारे बीच में अधिक समय तक नहीं रहेंगी और मुझे उनसे और मिलना चाहिए, और करीब आना चाहिए, और बातें कर लेना चाहिए था, और हंस बस हंस लूँ, बहल लूँ, दीदी की समीपता ले लूँ, उनके सानिध्य में आ जाऊँ, कुछ यादगार पल और बिता लूँ।
ये नहीं हो सका। इस बात की आज तक भी कमी मन को कचोटती रहती है कि छः वर्ष कम नहीं होते हैं, उनमें बहुत लाभ लिया जा सकता था, लेकिन काश की वक्त ठहर जाता, दीदी भी होती, उनके साथ और भी पल होते। शेष जो भी हुआ वो विश्व नाटक की अविनाशी नून थी, लेकिन इनको देखकर हमारा मन, हमारा मस्तक गर्व से ऊंचा हो जाता है, मन प्रफुल्लित हो जाता है कि अगर जीना है तो ऐसे जिया जाए जिसको सारा संसार याद करता रहे। कुछ काम करो, कुछ काम करो, जग में रहकर कुछ नाम करो, मरने के बाद मरणोत्तर गुंजित गान रहे। तो ये हमेशा हमें लक्ष्य रख करके अपने जीवन को भी ऐसे बनाना है जैसे हमारी दीदी जी ने जिया। जिए तो ऐसे जिए। ओम शांति।